दोस्तों, आज की वीडियो में अपने बात करेंगे राजस्थान की कौन-कौन सी पांच हस्तियां हैं जिनको पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। 2022 के अंदर राजस्थान के पांच हस्तियां हैं जिनको पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। पद्म भूषण की बात करें तो पद्म भूषण में राजस्थान की दो हस्तियों के नाम चयनित हुए हैं, जिनमें देवेंद्र झाझड़िया जो चूरू के निवासी हैं और खेल से हैं, उन्होंने पैरा ओलंपिक में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। 2004 और 2016 में उन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है और 2020 ओलंपिक में उन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम किया है और इससे पहले उन्हें पद्मश्री भी मिल चुका है और अब उनको पद्म भूषण के लिए भी चुना गया है। दूसरी बात करें राजीव महर्षि की, जो राजस्थान में मुख्य सचिव और केंद्र में गृह सचिव रह चुके हैं, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भी रह चुके हैं, इनको भी पद्म भूषण से नवाजा गया है। इनके शानदार प्रदर्शन को देखते हुए इन्हें पद्म भूषण अवार्ड से नवाजा गया है। अब अपने बात करते हैं पद्मश्री की। पद्मश्री में राजस्थान के तीन हस्तियों का नाम चयन हुआ है, जिसके अंदर अपने एक नंबर पर बात करें तो अवनी लेखरा जो जयपुर की रहने वाली है और 2020 Tokyo Paralympic शूटिंग में उन्होंने काफ़ी शानदार प्रदर्शन करते हुए एक गोल्ड एक ब्रॉन्ज अपने नाम किया है। इनके इसी शानदार प्रदर्शन को देखते हुए पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। वहीं अगर अपने कला की बात करें, कला में भी राजस्थान को दो पद्मश्री अवार्ड मिले हैं, जिसमें अपने सबसे पहले बात करें तो रामदयाल जी शर्मा जो एक नाटककार हैं, इनको इन्हीं इसी कला को देखते हुए इनको पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया है। वहीं अगर दूसरे कला में बात करें, दूसरा अवार्ड चंद्र प्रकाश त्रिवेदी को मिला है। यह फिल्म जगत के अंदर है, काफ़ी शानदार प्रदर्शन रहा है इनका फिल्म जगत के अंदर, इसी को देखते हुए इनको पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया है। यह थे दोस्तों पांच राजस्थान की हस्तियां जिनको पद्म पुरस्कार दिए गए हैं और आने वाले एग्ज़ाम में भी पूछे जा सकते हैं। पीटीआई का एग्ज़ाम आने वाला है, उसमें भी इनको पूछे जा सकते हैं और भी एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं कि राजस्थान की कौन-कौन सी हस्तियों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। एग्ज़ाम की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बनने वाले हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।